नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे उस अंतर्राष्ट्रीय शोध के बारे में जिसमें ये चौंकाने वाला खुलासा हुआ है कि चीन कैसे भारत के खिलाफ घुसपैठ के माध्यम से विस्तारवादी नीतियों को अंजाम देता रहा है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चीन जो खुरापात और षड्यंत्र करता है वह सब समय-समय पर उजागर होता ही रहता है। एक अंतर्राष्ट्रीय अध्ययन में जो हाल में ही जारी हुआ है उसमें भारत से जुड़ी चौंकाने वाली बात उजागर हुई है। इसमें बताया गया है कि भारत के पश्चिमी और मध्य सीमाओं पर चीन ने अचानक या गलती से घुसपैठ नहीं की, बल्कि ये सोची समझी रणनीति और कोशिशों का हिस्सा था। इसके जरिए चीन सीमाई इलाकों में स्थायी नियंत्रण करना चाहता था। भारत में चीन जो घुसपैठ करता रहता है उस विषय पर अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञों के शोध में ये दावा किया गया है। शोध का शीर्षक है Rising tension in the Himalayas, a geospatial analysis of Chinese border incursions into India. Himalaya क्षेत्र में बढ़ता तनाव, भारत में चीनी सीमा अतिक्रमण का भू-स्थानिक विश्लेषण। अमेरिका की नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी, Netherlands की टेक्निकल यूनिवर्सिटी ऑफ डेल्फ्ट्स और Netherlands डिफेंस एकेडमी ने मिलकर ये अध्ययन किया है। साल 2006 से 2020 के बीच चीन द्वारा भारत में किए जा रहे घुसपैठ के आंकड़ों को देखा गया और अलग-अलग तरीकों से इनका विश्लेषण किया गया। इस अध्ययन के अनुसार भारत में चीन की घुसपैठ को दो अलग-अलग संघर्षों के तौर पर देखा जा सकता है। पहला पश्चिम मध्य Aksai Chin वाला इलाका और दूसरा पूर्व Arunachal Pradesh. Aksai Chin लद्दाख का बड़ा हिस्सा है जो इस समय चीन के कब्जे में है। Arunachal Pradesh को चीन दक्षिण Tibet का हिस्सा बताता है, वहीं भारत इसका विरोध करता है। मालूम हो कि भारत और चीन के बीच 3488 किलोमीटर लंबी वास्तविक नियंत्रण रेखा LAC को लेकर सीमा विवाद है। शोध में घुसपैठ को उन सीमाई इलाकों में चीनी सेना की किसी भी तरह की आवाजाही के तौर पर परिभाषित किया गया है जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का इलाका माना जाता है। तेरह ऐसे हॉटस्पॉट शोधकर्ताओं ने चिन्हित किए जहां चीन ने कई बार घुसपैठ की। पंद्रह साल के आंकड़ों के अनुसार हर साल चीन ने औसतन आठ बार घुसपैठ की है। हालांकि भारत सरकार के आंकड़ों के अनुसार चीनी घुसपैठ की कुछ और ही कहानी सामने आती है। नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी के वी एस सुब्रमण्यम जो इस अध्ययन से जुड़े हुए हैं, उनका कहना है कि चीन थोड़ा सा क्षेत्र हथियाता है और जब तक भारत उसे चीनी क्षेत्र स्वीकार न कर ले तब तक वो ये जारी रखता है। चीन छोटे छोटे हिस्से पर कब्जा करता है, लेकिन समय के साथ साथ ये ज़मीन का बड़ा हिस्सा बन जाता है। सुब्रमण्यम कहते हैं कि वेस्टर्न सेक्टर में घुसपैठ के अधिक मामले चौंकाने वाली बात नहीं है। Aksai Chin एक ऐसी रणनीतिक महत्व वाली जगह है जहां चीन विकास करना चाहता है। वो कहते हैं कि ये चीन और Tibet तथा शिनजियांग जैसे उसके स्वायत्त इलाकों के बीच एक अहम मार्ग है, इसलिए ये उनके लिए बहुत ज़रूरी है। इस शोध में जून 2020 के गलवान घाटी में हुए संघर्ष का भी उल्लेख किया गया है। गलवान घाटी संघर्ष में 20 बहादुर भारतीय सैनिक शहीद हुए थे। आधिकारिक रूप से चीन ने अपने चार सैनिकों की मौत की बात काफ़ी समय बाद स्वीकार की थी, जबकि भारत का दावा है कि चीन के कहीं अधिक सैनिक मारे गए थे। कुछ अन्य रिपोर्ट्स भी ये दावा करती हैं कि चीन के ज़्यादा सैनिक मारे गए थे। इस अध्ययन के अनुसार जब जब चीन खुद को सबसे अधिक असुरक्षित महसूस करता है, वह घुसपैठ की गतिविधियों को तेज कर देता है। यह अध्ययन गुरुवार 10 नवंबर को सार्वजनिक हुआ है। इस अध्ययन में जिसे इनकर्जन्स कहा जा रहा है, उसे भारतीय रक्षा विशेषज्ञ सलामी स्लाइसिंग के नाम से पुकारते हैं, जिसके ऊपर मैं पहले भी कई वीडियो कर चुका हूँ। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल को देखिए, इसे साझा कीजिए, लाइक भी कर दीजिए और साथ ही इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।